एक नारा बहुत चल रहा है आजकल जोर शोर से। मोदी जी ने आपके लिए कहा यूपी प्लस योगी उपयोगी, और आपके जो राजनीतिक विरोधी हैं वो ये कह रहे हैं कि आप उपयोगी नहीं हैं, अनुपयोगी हैं आप। तो यूपी की जनता को आप क्या बताना चाहेंगे, आप कितने उपयोगी हैं इस क्षेत्र के लिए?
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने जो बात कही, यूपी प्लस योगी बहुत उपयोगी, तो वैसे ही नहीं कहा होगा। 2014 के पहले एक लंबा अनुभव गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में आदरणीय मोदी जी को है और उत्तर प्रदेश की एक बड़ी आबादी गुजरात में कार्य करती है, तो स्वाभाविक रूप से उत्तर प्रदेश के लोगों के साथ संवाद बनाने और उस समय की सरकारों के बारे में सन 2001 से लेकर के और 2014 तक इन 13-14 वर्षों में उत्तर प्रदेश में कमोवेश हर पार्टी की सरकारें थी। केंद्र और प्रदेश को मिलाकर के देखेंगे तो सभी राजनीतिक दलें दल इस सरकारों में भागीदार थे,
सबकी बारी आई है।
सबकी बारी आई है। उनकी कार्य पद्धति को भी बहुत नज़दीक से देखा। 2014 से लेकर 2017 तक, जून 2014 से मार्च 2017 तक प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार थी और मार्च 2017 के बाद अब तक भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश में सरकार है। प्रधानमंत्री जी ने उन सभी योजनाओं को बहुत नज़दीक से देखा है और उनके मार्गदर्शन में जो कार्य हम भी कर रहे हैं, गरीब कल्याणकारी योजनाएं, स्वच्छ भारत मिशन, प्रधानमंत्री आवास योजना, आयुष्मान भारत की योजना, सौभाग्य की योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला की योजना या अन्य तमाम योजनाएं, पीएम स्टार्टअप की योजना, पीएम स्टैंडअप की योजना, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ये सभी योजनाओं में 2017 के पहले यूपी में क्या स्थिति थी, 2017 के बाद यूपी में क्या स्थिति बनकर के उभरी है, ये किसी से छुपा हुआ नहीं। 2017 के पहले प्रधानमंत्री आवास योजना में उत्तर प्रदेश के अंदर केवल 18,000 आवास सैंक्शन हुए थे, मिले नहीं थे, सैंक्शन हुए थे। भारत सरकार पत्र भी पत्र लिखती थी, राज्य सरकार की कोई रुचि नहीं थी। ये आवास उन गरीबों को देने के लिए थे जिनके पास अपने सिर को ढकने के लिए छत नहीं है। 2017 के बाद अब तक हम लोग 43 लाख गरीबों को एक एक आवास उपलब्ध करा चुके हैं। स्वच्छ भारत मिशन, ये केवल स्वच्छ भारत मिशन खुले में शौच को रोकने का ही अभियान नहीं था, ये स्वास्थ्य की गारंटी भी है और साथ-साथ नारी गरिमा की रक्षा का भी माध्यम है। स्वच्छ भारत मिशन में उत्तर प्रदेश के अंदर पहले ढाई वर्ष में तो शौचालय बनने थे, 43 लाख मात्र सैंक्शन हुए थे, बन नहीं पाए थे। और ये माना जाने लग गया कि देश के अंदर स्वच्छ भारत मिशन की सबसे बड़ी बाधा कोई है तो उत्तर प्रदेश है, क्योंकि 2 अक्टूबर 2014 से योजना प्रारंभ हुई थी और 2 अक्टूबर 2019 में इसको पूरा होना था।
हम्म।
एक वर्ष पहले ही इसके कह दिया गया कि 2 अक्टूबर 18 में इस पूरी योजना को संपन्न होना है। हमारे पास डेढ़ वर्ष का समय था, दो करोड़ इकसठ लाख शौचालय बनाने थे। हमने 2 अक्टूबर 18 में सभी शौचालय बना करके हर गरीब के घर में एक एक शौचालय दे दिया, ग्रामीण क्षेत्र हो या नगरीय क्षेत्र। आज हम लोग ओडीएफ प्लस प्लस में पहुंच चुके हैं। अब वह ग्रामीण क्षेत्र में हर गांव में एक एक सामुदायिक शौचालय भी बन गया है और हर सामुदायिक शौचालय के साथ एक महिला स्वयंसेवी समूह की किसी गरीब परिवार की महिला को उसको देखरेख की जिम्मेदारी भी दे दी गई है, जो हर महीने 9,000 रुपये उस देखरेख की व्यवस्था के माध्यम से कमा भी रही है। सौभाग्य योजना 2017 के पहले मुझे लगता है मुश्किल से 10,000 परिवारों में भी फ्री विद्युत कनेक्शन नहीं मिल पाया था। हम लोग एक करोड़ इकतालीस लाख परिवारों को फ्री में विद्युत कनेक्शन दिए और फ्री में विद्युत कनेक्शन नहीं दिए, उतना विद्युत इंफ्रास्ट्रक्चर 1,23,000 मजरों तक विद्युत की लाइन बिछाई गई और फिर विद्युत के फ्री कनेक्शन उनको उपलब्ध करवाए गए। आयुष्मान भारत कार्ड, फ्री में उपचार की व्यवस्था हो। कोरोना प्रबंधन उत्तर प्रदेश का देश के अंदर बेहतरीन रहा है।
नीति आयोग ने, डब्ल्यू एच ओ ने इसकी सराहना की, प्रधानमंत्री मोदी जी का मार्गदर्शन था। लेकिन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन ढाई वर्षों में जो काम आगे हमने किया, इन पांच वर्षों में जो काम किया, उसका रिजल्ट हमें प्राप्त हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के दो हज़ार सत्रह तक उत्तर प्रदेश में कुल बारह गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बन पाए थे, और अगर मैं आज़ादी के पहले का भी जोड़ पाऊंगा तो ये सत्रह गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज थे। आज हमारे पास उनसठ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं, उनसठ जिले ऐसे हैं जहां पर एक मेडिकल कॉलेज है, और सोलह जिलों के लिए भी पीपीपी मोड पर मेडिकल कॉलेज बनाने की एक नई कार्रवाई को हम आगे बढ़ा चुके हैं। ये हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने पीएचसी का, सीएचसी का, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का उन्नयन किया। मार्च दो हज़ार बीस में जब कोरोना आया था, छत्तीस जिले ऐसे थे जहां पर एक भी वेंटिलेटर नहीं था। मार्च दो हज़ार सत्रह तक उत्तर प्रदेश के एक भी जिले में लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस नहीं थी। आज हर जिले में पर्याप्त मात्रा में लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंसेज हैं। आज हर जिले में आईसीयू है, हर जिले में उपचार की सुविधा है, और दो हज़ार सत्रह के पहले किसी भी व्यक्ति के लिए पाँच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का कोई कवर नहीं था। आज उत्तर प्रदेश के दस करोड़ लोग फ्री में आयुष्मान भारत योजना और मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना से आच्छादित हैं, जिनको फ्री में इस सुविधा का लाभ दिया जा रहा है।
तो ये तो जी जी।
मैं क्या कह रहा हूं ना, इसी प्रकार से और भी अनेक योजनाएं हैं। दो हज़ार सत्रह के पहले केंद्र सरकार की जितनी भी लोक कल्याणकारी योजनाएं हैं उनमें उत्तर प्रदेश पंद्रह, बाईस, चौबीस, सत्ताईस और पैंतीसवें स्थान पर हुआ करता था। दो हज़ार सत्रह के बाद केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली हर एक गरीब कल्याणकारी योजना में उत्तर प्रदेश नंबर एक या नंबर दो पर है, और लगभग चवालीस ऐसी योजनाएं हैं जिनमें उत्तर प्रदेश नंबर एक पर है। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी आप देखेंगे, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके दो हज़ार सत्रह तक उत्तर प्रदेश में डेढ़ एक्सप्रेसवे बनी थी। आज उत्तर प्रदेश में छह एक्सप्रेसवे बन रही हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे प्रधानमंत्री जी ने अभी पिछले दिनों राष्ट्र को समर्पित किया। बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे अंतिम चरणों में कार्य चल रहा है और दिसंबर लास्ट तक हम इसको मुख्य एक्सप्रेसवे को यातायात के लिए खोल लेंगे। गंगा एक्सप्रेसवे का शिलान्यास अभी प्रधानमंत्री जी ने 18 दिसंबर को किया है। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे पे युद्ध स्तर पर कार्य चल रहा है। मेरठ दिल्ली 12 लेन का एक्सप्रेसवे बनकर के तैयार है और अगले कुछ ही दिनों में प्रधानमंत्री जी उसको राष्ट्र को समर्पित करेंगे। बलिया लिंक एक्सप्रेसवे पे कार्य चल रहा है। 2017 के पहले उत्तर प्रदेश की पहचान क्या थी? जहां से गड्ढे प्रारंभ हो समझ लो यूपी की सीमा शुरू हो गई। सायकाल होते ही जहां पर उत्तर जहां अंधेरा दिखाई दे तो ये मान लो उत्तर प्रदेश की सीमा शुरू हो गई। बिजली देने में भी भेदभाव किया जाता था, सड़क बनाने में भेदभाव किया जाता था। आज सभी इंटरस्टेट कनेक्टिविटी फोर लेन से जुड़ी है। आज उत्तर प्रदेश के अंदर सभी पिचहत्तर जनपदों में समान विद्युत की आपूर्ति हो रही है।
ये जो
पंद्रह करोड़ लोगों को फ्री में राशन की सुविधा उपलब्ध हो रही है। ये 2017 के बाद के नए भारत के नए उत्तर प्रदेश की तस्वीर है। तो यह तस्वीर
लेकिन ये जो आप जी।
उत्तर प्रदेश की जनता के लिए उपयोगी है। इंफ्रास्ट्रक्चर, सड़क ट्रांसपोर्ट, सड़क हाईवे एक्सप्रेसवे का हो, मेट्रो का हो, एयर कनेक्टिविटी का हो। 2017 तक दो एयरपोर्ट फंक्शनल थे, लखनऊ और वाराणसी। गोरखपुर में कभी कभार एक फ्लाइट आ जाती थी और आगरा में भी कभी कभार एक फ्लाइट आती थी। आज उत्तर प्रदेश में 10 एयरपोर्ट फंक्शनल हैं, 14 पे कार्य चल रहा है। एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश जेवर में बना रहा है। अयोध्या में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है। कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रारंभ हो चुका है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, हेल्थ हो, एजुकेशन हो, या फिर अलग अलग सेक्टर में उत्तर प्रदेश ने जो पिछले साढ़े चार पौने पांच वर्ष के अंदर दूरी तय की है, यह उत्तर प्रदेश की जनता के लिए उपयोगी है। लेकिन हां, उनके लिए अनुपयोगी है जो दंगा कराते थे, जो प्रदेश के अंदर संसाधनों पर लूट खसोट करते थे। यहां पे खनन mafia पहले हावी थे, भू mafia हावी थे, पेशेवर अपराधी और mafia हावी थे।
सत्ता का संरक्षण पाकर के गरीबों की संपत्ति पर कब्जा करते थे, व्यापारियों की संपत्ति पर कब्जा करते थे, आज जब उन पर बुलडोजर चल रहा है तो उनके लिए तो हम अनुपयोगी ही होंगे। तो ये उस mafia प्रवृत्ति के तत्वों के लिए यह सरकार अनुपयोगी है जो प्रदेश के संसाधनों पर लूट करते थे, प्रदेश के खजाने को लूटते थे, प्रदेश की बेटियों की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ करते थे, उनके लिए हम अनुपयोगी हैं, लेकिन प्रदेश की 25 करोड़ जनता के लिए उपयोगी हैं। इसलिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने ये बात कही है।
जिस दिन प्रधानमंत्री जी ने ये बात कही और ये नारा जब उन्होंने दिया, यूपी प्लस योगी बहुत उपयोगी, आप मंच पर बैठे हुए थे और मैंने देखा अचानक से आप मुस्कुराने लगे। तो ये नारा, ये जो स्लोगन था, ये पहले डिस्कस हुआ था या अचानक आपको भी उसी समय पता चला?
नहीं, मुझे भाई प्रधानमंत्री जी हमसे पूछ के थोड़े काम करेंगे। भाई हम हमारे अभिभावक हैं, हमारे नेता हैं, तो स्वाभाविक रूप से उनका मार्गदर्शन हम लोग लेते हैं और उनके मार्गदर्शन, उनकी प्रेरणा से हम काम करते हैं। उत्तर प्रदेश का जो सिनेरियो उनको लगा होगा, जो देखा होगा, पब्लिक के सेंटिमेंट उन्होंने देखे होंगे, उसके बाद उन्होंने बात कही होगी। लेकिन हम किसके लिए उपयोगी हैं ये प्रदेश की जनता जनार्दन जानती है, और किनके लिए अनुपयोगी हैं ये भी प्रदेश की जनता जनार्दन जानती है।
तो आपने ऐसी स्थिति क्रिएट कर दी है कि आप कहें कि मैं इतना उपयोगी हूं कि अब मेरे बिना काम नहीं चलेगा।
देखिए, मैं ये नहीं दावा कर सकता। भारतीय जनता पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता उपयोगी है। कोरोना कालखंड में अकेले भारतीय जनता पार्टी थी, सभी राजनीतिक दल होम क्वारंटीन थे, अकेले भारतीय जनता पार्टी थी जिसने प्रधानमंत्री मोदी जी की प्रेरणा से, राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री जेपी नड्डा जी की प्रेरणा से, उनके नेतृत्व में सेवा ही संगठन का एक अभियान प्रारंभ किया था। एक एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता जनता जनार्दन की सेवा के लिए कार्य कर रहा था। इसलिए भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता उपयोगी है और जनता जनार्दन की सेवा के लिए तत्पर है।
योगी जी, उत्तर प्रदेश की राजनीति के बारे में कहा जाता है कि विकास योजनाएं तो ठीक हैं, लेकिन यहाँ की politics में और भी बहुत फैक्टर्स होते हैं, उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर है जाति। तो इस बार भी क्या आपको जाति वर्सेस विकास की ये लड़ाई देखने को मिलेगी? क्योंकि आपने इतना इतनी उपयोगिता साबित की।
देखिए देखिए देखिए, जातिवाद की राजनीति ने उत्तर प्रदेश के विकास को बाधित किया। वंशवाद और जातिवाद की राजनीति ने उत्तर प्रदेश की जनता जानती है। आखिर क्यों उत्तर प्रदेश पिछड़ गया?
दुनिया की सबसे उर्वरा भूमि हमारे पास, सबसे समृद्ध जल जल संसाधन हमारे पास, सबसे अच्छा मैन पावर हमारे पास, सब कुछ हमारे पास है, और तब भी हम क्यों पिछड़ गए? जानती जनता, ये वंशवाद, परिवारवाद और जातिवाद की राजनीति ने कुछ परिवारों का तो कल्याण किया होगा, उन परिवारों की आड़ में कुछ माफियाओं को संरक्षण देकर के उनका कल्याण किया होगा, लेकिन उत्तर प्रदेश के नौजवान के सामने, उत्तर प्रदेश के प्रत्येक नागरिक के सामने पहचान का संकट खड़ा कर दिया। और उसने इसीलिए जब उस प्रकार का तेजस्वी और यशस्वी नेतृत्व मिला तो 2014 में उत्तर प्रदेश की जनता ने निर्णायक फैसला लिया। उत्तर प्रदेश की जनता ने मोदी जी के विजन को अपना लिया है। आज वो मोदी जी के साथ में है, प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में, उनके आह्वान पर।
तो ये चुनाव आपके काम पे लड़ा जा रहा है या मोदी जी के नाम पे लड़ा जा रहा है?
देखिए, उत्तर प्रदेश का यह सौभाग्य है कि हम सबको डबल इंजन की सरकार का लाभ उत्तर प्रदेश वासियों को मिल रहा है। मार्गदर्शन और प्रेरणा मोदी जी का है। जमीनी धरातल पर केंद्र और प्रदेश सरकार की मशीनरी मिलकर के उन योजनाओं को इंप्लीमेंट करती है, तो इसका डबल लाभ भी भारतीय जनता पार्टी को 2022 में प्राप्त होगा।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.